आनन्द मुख्वास की जो है मौट फ्रेशनर का बाच्छा सौव धना दाल तिल अजवान जैसे नैच्रल चीजों से बना छोटों से लेकर बड़ों के खाने उप्योग वाव नाइफ मुझे भी चाहिए आनन्द मुख्वास भरपूर ताजी सास अब आपके पास आनन्द मुख्वास के साथ अब पचास पैसे एक रुपया पांच रुपय और फैमिली पैक में भी उपलब नमस्कार आदाव इन्वेस्टिकेशनी 24 में आपका स्वागते में सुल्ताना से काज की ताजोयम कबरों के साथ सोयगाव सामार समवदाता यासिन पेक की खास रिपोर्ट सोयगाव तालू का सोयगाव जुलाव रंगबाद AI MIM सोयगाव तालू का सोयगाव डेव सेक रई सेक रशीद अक्य दादा तेलका सोयगाव तैसिल कारेलें यहाँ पन इविदन देते हुए ब्रताय की 21,000 रुपए के पन प्रमान भूमी हिन वालों को जरूर जरूर मिलना चाहिए गौर गरीब विद्वा संजे गांदी निराधर योजना वा श्रवन वाली योजना के लिए 21,000 रुपए पन प्रमान पत्र भूभीन माननेता देने में आई हुई है महिलाओ को जादा उम्रवाले विद्वा इनको 10-15 साल से तैसिल कारेले पर चक्कर मार रहे है तेरका से सोईगा 38 किलो मीटर दूर पर है और तैसिलदार साब को निविदन दिया देखते हैं इन्वेस्टिकेसन ही 24 मैं इमाइम तालुक अद्देख्ष शेकरईश शेकरईशी दूर पाकरदाबा आज ये जब गोर गरीब लोग बिद्वा लोग हमारे पास आए कि आप लोग खासदार साब के पास चलो मैं इनको पूछा क्यों तो बोले साब हम कम से कम 10 साल से 12 साल से 15 साल से हम लोग फीर रहे भूमीं के लिए हमको उत पन्त आखला नहीं मिल रहे और 21,000 के उत पन्त आखला मिलना जरूरी है अगर भूमीन है यह लोग तलाटी के पाद चक्कर पे चक्कर मार रहें 28 किलोमेटर यह लोग रहते हैं सोयगाउ से मैंने देखा तैसिल में आए वापस चले गए अभी लॉकडाउन था इनका काम हुआ ने मैंने खाजदार इम्तिया जलील साहब से इसके बारे में चर्चा की खाजदार कर अपना लेटर दीजिए और इन लोगों को वहाँ पर आपके साथ लेके जाए और इन लोगों का संजे निरादारा से अगर पेमेंट चालो नहीं होता है पगार चालो नहीं होती है उसके बाद मैं देखता हूं कैसी नहीं चालो होती है अगर भूमिन है तो इनकी पगार चालो होना चाहिए यानि यहां कहीं तो रिश्वत खोरपना चालो है कि भाई जो कुछ पैसे देता है उसका उत्पने निकल जाता है ऐसी भी बहुत सारे लोग है तालूके के अंदर के जो शाहिन गारी के उपपर पेमेंट लाने के लिए जाते ऐसे लोगों को आपने भुम अंदलन यहां पर मैं पक्षजोते ने छोड़ूंगा